आज के टाइम पे पानी पे रहने वाली सबसे बड़ी जीब है ब्लू वेल। इनफैक्ट ब्लू वेल को अगर हम धर्ती पे मौजूद बाकी सबी जीबों के साथ कमपेर करते हैं तो तब भी ये सबसे बड़ी जीब होगी। हमारी धर्ती सारे 400 करोर साल पुरानी है और क्या इतने लंबे अर्सों में सिर्फ ब्लू वेल ही सबसे बड़ी जीबित प्रजाती है वैसे ब्लू वेल को मचली कहना गलत होगा क्यूंकि ये एक मैमेल्स प्रजाती की जीब है मचलियों के प्रजाती के हिसाब से दे ग्रेट में मौजूद थी और उसका नाम था मेगलडॉन मेगलडॉन आज से लगवक 30 लाग साल पहले समुद्र पे राच करते थे इसकी लंबाई 60 फीट और इसका जबडा करीब 3 मीटर का होता था जो की एक इंसानी सरीर से काफी ज्यादा बढ़ा था मेगलडॉन की इस जबडे म में मेगलडॉन का दात तूट जाता है तो नया दात निकलने में सिर्फ एक से दो दिन का समय लगता था मेगलडॉन अपने शिकार को मूर से दबोचते समय शिकार पर जो प्रेशर क्रेट करता था वो करीब 10 टन के बढ़ा बढ़ था जो एक कचुए के शेल को भी आसानी स तोर सकता है इनका वजन करिब 100 टन के आसपास होता था मेगलडॉन शार्क इतना बढ़ा था कि इनको हर रोज भारी मात्रा में खाने की जरूरत परती थी साइंटिस्टों की माने तो इनको हर दिन लगवक एक टन जितना खाना चाहिए होता था जो मेगलडॉन समुद्र के वेल, सी काउ या फिर सी लायन जैसी जीबों को खा कर अपने हर दिन की जरूरतों को पूरी करता था मेगलडॉन के बच्चों का वजन 2-3 टन और लंबाई 10 फीट का होता था और इनका जनम समुद्र के उन इलाके में होता था जहापर पानी की मात्रा काफी ज्यादा थी क् इसी वजे से मेगलडॉन शिकार करने समुद्र के किनारे पे नहीं जाते थे क्यूकि इन जीबों का आकार बहुत ज्यादा बढ़ा था और पानी का लेवल कम होना मतलब इनके लिए जानलेवा खत्रे के बढ़ाबर था तो इतनी बड़ी और शक्तिसाली प्रजाती होने के बावजूद ये मेगलडॉन बिलुप्थ कैसे हो गया क्यूकि डाइनेसॉर्स जैसे जीबों के खतम होने के पीछे भी एक बहुत बढ़े ऐस्टराइड का हाथ था लेकिन मेगलडॉन के साथ आखिर ऐसा क्या हुआ था मेगलडॉन के बिलुप्थ होने का कारण आज भी ठीक तरसे पता नहीं चल पाया है इनके बिलुप्थ होने को लेकर बहुत सी थियोरीज निकली है लेकिन एक थियोरी जिसको सबसे ज्यादा आइडियल माना जाता है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ उस थियोरी के मुताबिक समय के साथ साथ नय प्रजाती के समुद्र प्रजीब एवलूशन के चलते उत्पन होने लगे और समुद्र पर मचलियों की संख्या बहुती तेजी से बढ़ने लगी और इन छोटी मचलियों को बड़े शार्क्स खा रहे थे मेगलडॉन भले ही आकार में बहुत बढ़ा था लेकिन इनके आबादी उन वाइड शार प्रजाती के लिए खाना कम पर रहा था और मेगलडॉन को भूक लगने पर ये अपने ही प्रजाती के छोटे बच्चों को भी खा लेती थी तो इसी तरह से मेगलडॉन की प्रजाती पूरी तरह से खतम हो गई लेकिन सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर ये आता है कि क्या मेगलडॉन आज भी इस धर्ती पर एक्जिस्ट करता है क्यूंकि पिछले कुछ साल में ऐसी घटनाए घट चुकी है कि मेगलडॉन के बिलूप आखो साल पहले ही बिलूप्त हो चुका है फिर ये दांत कैसे सिर्फ 10,000 साल पुराना हो सकता है इसके अलावा 2009 में हिस्ट्री चैनल के डॉकुमेंट्री में गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया में एक शार्क मचली को ढूंडने का मिशन दिखाया गया था यहां के लोगों का कहन था कि यहां एक बहुत बड़ी शार्क मचली मौजूद है जो तेजी से इस इलाके की मचलियों को खा रही थी और उन लोगों के मुदाबिक ये शार्क 45 फिट लंबी रही होगी और अगर ये सच हुआ तो ये कोई मामूली वाइट शार्क तो 100 परसन नहीं होगा क्यूंकि वो आकार में ज्यादा से ज्यादा 20 फिट तक का ही होता है लेकिन ताज्यूग की बात तो ये है कि चैनल की टीम इतनी बड़ी मचली को ढूंड पाने में नाकामी अब रही मेगलोडॉन के अस्तित्व को लेकर आज भी साइंटिस्टों के बीच में मदवेध है लेकिन ज् फेक है नहीं तो लोगों का वहम है और कुछ नहीं लेकिन कोई जीप पूरी तरसे बिलुप्त हो चुका है या नहीं ये 100% शीरली बता पाना लगवग असंबव है क्यूंकि ऐसे बहुत से समुद्री जीप थे जिनको साइंटिस्टों ने बिलुप्त प्रजाती के तोर प पाई गई थी जो डाइनेसॉर्स के समय से अपने वजूद को धर्ती पर टिकाई हुए है इसके अलावा मेगा माउथ शार्क एक ऐसी शार्क की प्रजाती है जो करीब 7 मीटर लंबी होती है लेकिन ताज्युक की बाद तो ये है कि 1976 से पहले शार्क की इस प्रजाती के बा कि उसका अंदाजा भी शायद हम नहीं कर पाएंगे 21st century के इस modern time period में भी हम आज तक समुद्र के सिर्फ 5% area के बाड़े में ही ठीक से जान पाए है और बाकी के 95% के बाड़े में हमें कोई भी idea नहीं है कि वहाँ पर क्या हो सकता है क्योंकि समुद्र इतना विशाल है कि वह पर सिर्फ एक particular पजाती के जीब को ढूंट पाना बहुत ही मुश्किल है तो क्या Megalodon भी समुद्र के उन 95% unknown region में आज भी मौजूद है या फिर वह पूरी तरह से बिलुप्त हो चुका है तो इस मामले में आपकी क्या राय है मीचे कॉमेंट करके जरूर बताए और अगर में ऐसी ही वीडियोस हर अपते लाता रहता हूँ तो मिलता हूँ अपसे अगले वीडियो में और हमेशा की तरह थैंक्स फर वाचिंग